दोस्तों बहुत बहुत स्वागे था आपका अपने यूट्यूब चैनल स्वागेंट टेक पर जैसे कि आज मैंने कम्मूनिटी पोस्ट डाला था और आपको उसे पूछा था कि आपके मैंने में कोई भी कोश्चिन हो पूछ लेना आपने बढ़े बहेंकर बहेंकर सवाल साथ इस बेल आइकन को भी दबा देना था कि आपको हमारे वीडियो की जानकारी सबसे पहले मिल सके तो दोस्तों यहाँ पर पहला कोश्चिन आ रहा है राजिंदर सिंग की तरफ से जी हां स्वैगेंट क्या भाई जिन लोगों के घर के पास किसी कंपनी का नेटवर्क ता से यह आपको मतलब शोट टाइम में नहीं दिखेंगी यह लोंग टर्म इफेक्ट करती है जी हां जैसे कि 3-4 साल बाद आपको जो है वो कुछ प्रॉब्लम्स जो है वो फेस करने को मिल सकती है ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि मैंने प्रैक्टिकली जो है यह चीज ज देखने को मिल सकती है आपको आय साइट पर फरक पर सकता है आपको हर्ट की प्रॉब्लम्स भी से हो सकती है क्योंकि मेरे एक फ्रेंड था उनके घर पे कम से कम से टावर लगा हुआ था उसके फादर जो है वो पॉलिस डिपार्ट्मेंट में थे और उनकी सेलेक्शन हुई रहा था और जब पोस्ट मार्टम में पता चला तब यह चीज सामने निकल कर आई थी कि कुछ रेडियेशन की वजह से जो है इनको दीरे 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 इंपक्ट हो रहा था और वो जस्ट कॉलाप्स हो गए और दोस्तों यह जो टावर देखी है किसी भी पेड़ का वहां से पत्ते बिल्कुल सूख जाते हैं और एक और चीज आपने देखी होगी आज कल जो है बर्ड जो हमें नजर ही नहीं आते वाई तो इसका सबसे बड़ा कारण जो है वो मुबाइल टावर हैं उनकी रेडियेशन से इसलिए में ना चिडि इसलिए या हाडवे रेलेटिड तो हमें आपको बताना चाहूंगा कि यह बिल्कुल भी सॉफ्ट्वेर इसलिए नहीं लग रहा है यह हाडवेर का ही इसलिए लेकिन फिर भी आगर आपके मन में कन्फ्यूजन है तो आप अपने फोन को एक बार हाड रिसेट कर लीजिए उसके बाद भी अगर यह प्रोब्लम रहती है तो आप यहाँ पर ओपो के सर्वी सेंटर में जाएं और वहाँ से अपनी प्रोब्लम को आप सुल्व करवा सकते हैं तो अगला कॉस्चिन जो है वो पूछते है बीपी की वाइन्स यह पूछने है कि नोकी एक सेवन का कैमरा 12 मेगापिक्सिल का है और मैक्स प्रो एम टू का भी में कैमरा 12 मेगापिक्सिल का है तो क्या कैमरा क्वालिटी प्रोब्लमोस्ट सें मिलेगी बाइ जरूर अनसर देना बाई ऊppenम को आपको Max Pro M2 के अंदर Sony वाला सेंसर देखने को मिलता है और अगर मैं बात करता हूँ Nokia X7 की तो उसके अंदर आपको काल्स जाइस ओप्टिक्स देखने को मिलते है हाँ इतना जुरूर है कि दोनों ही फोन्स में आपको जो है तो भाई अभी तो फोन आया ही नहीं है यारा और तुम पांच रीजन पूर से पूछ रहे हो लेकिन चलो आपने पूछा है तो मैं इसलिया इसका जो जवाब है वो देने वाला हूँ पहले तो मैं आपको यह बता दूँ के ओन पर जो स्पैसिविकेशन सामने आई है उसके साब से अगर यह फोन आता है 15,000 रुपे के अंदर तो यह सूपर वैल्यू फोर मनी जो होने वाला है पांच रीजन आप पूछ रहे हैं तो जितने हैं मैं बता देता हूँ आपको पहला रीजन है कि यह प्लास्टिक बोड़ी के साथ आपको देखने को मिलेगा पोली कार्बोनेट बोड़ी देखने को मिलेगी USB Type-C नहीं मिलेगा, Micro USB मिलेगा, Fast Charging नहीं मिलेगी आपको यहाँ पर उसके लावा यहाँ पर आपको स्टोक Android देखने को मिलता है जो कि मुझे एक्चुली जो है Customizable जो UI है वो ज़्यादा पसंद है जैसे कि Oxygen ओस थोड़ा बहुता ट्वीक्स जरूर करना चाहिए दोस्तों यह कोई जो reason मैंने बताये हैं यह इतने कोई मतलब ध्यान देने वाले नहीं है जादा फरक पड़ने वाला नहीं है अगर मैं बात कर लेता हूँ Fast Charging जरूर देनी चाहिए क्योंकि 5000 mAh की बैटरी को चार्ज करने में काफी जादा टैम लग जाता है उसके लाब अगला कोशन है यहां पर रियल मी 3, रियल मी 3 प्रो कब तक आएगा हमें इस फोन का वेट करना चाहिए या रियल मी U1 जो है वो ले लेना चाहिए पहली तो मैं यह कहना चाहूँगा कि Asus Zenfone Max Pro M2 आने वाला है आप उसका वेट कर लीजिए और रियल मी 3 और रियल मी 3 प्रो जो है वो आपको नेक्स्ट इयर ही देखने को मिलेंगे यानि कि जनवरी के बाद ही देखने को मिलेंगे यहां पर धननजे चोधरी पूस्ते हैं भाई आपके पास Max Pro M2 की यूनिट आ गई है अगर हां तो प्लीज जल्दी से जल्दी उसका बैटरी ड्रेन टेस्ट करें और U1 के साथ कंपैरिजन ले आओ तो भाई पहली बात तो मेरे पास कोई यूनिट नहीं आई है एसू जनफोन Max Pro M2 की और जैसे मैं इसको परचेज करूँगा परचेज करके आपके लिए एक बैटरी ड्रेन का जो कंपैरिजन है वो जरूर करूँगा रैपिड फाइर पुछा है माली G72 या Adreno 512 Snapdragon 660 या फिर Helio P670 भाई Snapdragon 660 Snapdragon 845 या A12 यहाँ पर Realme U1 या Max Pro M2 Color OS या Stock Android Front Camera या Rear Camera BB की वाइन्स या Amit बढ़ाना तो भाई खतरना कोश्चन थे यहाँ पर उसके बाद यहाँ पर राजिश्वर जैन पूछते हैं स्वेगेंड आप जो भी काम कर रहे हो अच्छा कर रहे हो थैंक्यू भाई और यहाँ पर कोश्चन है कि M2 Pro की प्राइस सम्थिंग कितने की होगी चारज यह भी 64 वेरियंट की तो यहाँ पर M2 Pro M2 है और एक M2 है दो डिवाइस आने वाले हैं जो Pro M2 आने वाला है वह लगबग आपको पर गीता जैनती चलिए है यह एक मतलब इंटरनेशनल फेस्टिवल होता है और जरूर मैं कोशिश करूँगा कि एक विलोग जो है वह आपके लिए इसके उपर ले करा हूं तो यहाँ पर महिंद्र यादव पुस्टे क्या वाई डेविट कार्ट से जो है उनर के जो बड़े फोन है उनर प्ले वगर रहा है उनके अंदर तो आपको टाइप सी मिल जाता है लेकिन अभी बज़ेट फोन के अंदर यह नहीं दे रहे हैं उसके बाद शीव मिश्रा पुस्ते हैं आपकी वीडियो देखकर ओनर एटेक्स लिया इट्स वर्किंग फाइन थैंक यू माई कोश्चन इस आपना यूट्यूब पे एक्स्पिरियंस शेयर कीजिए आई मिन पहले कैमरा के सामने बोलने में और आज में क्या डिफरेंस लगा तो भाई आपका काफी ज़ादा इंक्रीज हो जाता है तो मुझे आप मतलब कैमरा सामने है तो मतलब ऐसा कोई अजीब सा फील नहीं होता जैसे पहले होता था तो एक तो यह है बेस्ट एप फोर एडिटिंग यूट्यूब वीडियो ओन मोबाईल आप कौन सा यूज कर रहे हो लव Master Pro application से उसके बाद अगला question लेते है चंदन देबनात पूछते सर पोको F1 में screen bleeding का issue solve वहा क्या update होने के बाद लेना ठीक होगा क्या please pick up my question पिछली बार भी नहीं आपने लिया था भाइक पोको F1 में जो screen bleeding को option है उसको किसी software से ठीक नहीं किया जा सकता वो एक hardware problem है अगर अगर आप purchase भी करते हैं screen bleeding आपको दिखाई जेती है तो आप उसे replace जो है वो करवा सकते हैं उसके अलावा अगला question लेते हैं यहां पर अक्षित कुमार पूछते हैं क्या realme 2 pro android 5 मिलेगा definitely आपको मिलेगा मैं पहले भी यह चीज़ बता चुका हूं यहां पर सायंतानी अगर मैं रियर कैमरे की बात करता हूं तो कोई तोड़ नहीं है अगर मैं फ्रेंट कैमरा और रियर कैमरा यानि की ओवराल अगर बात करता हूं तो मुझे Poco F1 जो है वो काफी बहतर नजर आता है अगले question की लिए लेते हैं कि हरी ओम जा पुस्ते हैं बताओ के ओनर एटे आ सकती है अगर ओनर देना चाहे क्योंकि दोनों में से कोई भी ऐसी चीज नहीं है जो hardware से related हो क्योंकि gyroscope दिया हो है तो EIS उनको देने में कोई भी दिकत नहीं होनी चाहिए और native video calling भी देनी चाहिए पता नहीं क्यों नहीं देते हैं भाई मुहमद अली पूछते हैं भाई मेरे ओनर एटेक्स का कैमरा इतना बेकार क्यों है सिर्फ नाम का 16 Megapixel लो लाइट में तो बहुत गंदा पिकाल आता है कोई समधान बताएं क्या मैं Realme U1 स्विच कर लूँ भाई सिर्फ कैमरे के लिए U1 जो है स्विच करना आप ये देखे ओनर के जो मिड रेंज के डिवाइस हैं उनमें काफी अच्छा कैमरा देते हैं लेकिन यहाँ पर प्रोसेसिंग में मुझे कोई इशू लग रहा है जो की अपडेट से शायद फिक्स कर दे तो आप थोड़ा से वेट कर सकते हैं तो दोस्तों बात कर लेता हूँ यार चैनल की बात कर रहा हूँ हो सकता है कि हफते में जैसे मैं छे वीडियो डालता था तो अब शायद तीन ही डाल पाऊं और बस यार कमेंट करके बता दो यार आप सपोर्ट कर रहे हो या नहीं कर रहे हो मैं छे डालूं या फिर अपना ओफिस का काम भी करूँ और यहां पर पिकर कर रहूं याने के तीन वीडियो तो कम से कम दूँगा लेकिन तीन से ज्साधा देने की वी मैं कोशिश करूँ गा तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही उमीद करता हूं आपको इसवीडियो से थोड़ी हेल्प मिलिए है तो इस वीडियो को लाइक और शेर कर दीजे चैनल को सब्सक्राइब करना मत मुला मैं मिलता हूँ आपसे गले वीडियो में अपना ख्याल रखिए अपने परिवारा ख्याल रखिए धन्यवाद